नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। दोस्तों, रिसेंटली नागालैंड में असेंबली इलेक्शंस कंक्लूड हुआ। फिर से यूनाइटेड डेमोक्रेटिक अलायंस, जिसमें Nationalist Democratic Progressive Party and Bharatiya Janata Party है, इन्होंने 60 में से 37 सीट्स जीते हैं और सरकार बनाया है। देखा जाएगा तो पिछले असेंबली में नागालैंड में कोई ऑपोजिशन नहीं था। इस बार भी वैसे ही होने वाला है। जितने ऑपोजिशन पार्टीज है वो सब यूनाइटेड डेमोक्रेटिक अलायंस ज्वाइन होने वाला है। तो आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे दोस्तों, नागालैंड में ऑपोजिशन नहीं होने का या फिर जितने ऑपोजिशन एमएलए है वो रूलिंग अलायंस ज्वाइन करने का बेसिक रीजन क्या है। तो जैसे मैंने आपको पहले बताया, नागालैंड असेंबली इलेक्शंस में यूनाइटेड डेमोक्रेटिक अलायंस, जिसमें एनडीपीपी एंड बीजेपी है, इन्होंने 60 में से 37 सीट्स जीते हैं। 2018 से यही अलायंस रूलिंग पर है नागालैंड में। अब की बार इन्हें कोई और एमएलए की जरूरत नहीं है सरकार बनाने के लिए। पर देखा जाएगा तो जैसे रिजल्ट्स डिक्लेयर हुए सेकेंड मार्च में, चार इंडिपेंडेंट लेजिस्लेटर्स ने यूडीए के लिए अपना सपोर्ट डिक्लेयर किया। इसके बाद नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी, शरद पवार का जो एनसीपी है, वो एक्चुअली देखा जाएगा तो नागालैंड में थर्ड लार्जेस्ट पार्टी है एनडीपीपी एंड बीजेपी के बाद, जिनके पास सात एमएलए से, उन्होंने भी यूडीए के लिए अपना सपोर्ट अनाउंस किया। वैसे शरद पवार को ये डिसीजन इतना अच्छा नहीं लगा था। बाद में शरद पवार जी ने बोला कि हमारा सपोर्ट एनडीपीपी के लिए है, ना कि बीजेपी के लिए। तो एनसीपी के बाद नागालैंड में लार्जेस्ट पार्टी एमर्ज होके आया था नॉर्थ ईस्ट डेमोक्रेटिक अलायंस, जिसे लीड करते हैं मेघालय के चीफ मिनिस्टर कॉनराड सांगमा। इनके पास पांच एमएलए है, तो इन्होंने भी अपना सपोर्ट प्लेज किया यू. इसके बाद Lok Janshakti Party and the Republican Party of India, जिनके पास दो दो एमएलए से, उन्होंने भी अपना सपोर्ट डिक्लेयर किया है। फिर आता है जनता दल यूनाइटेड, जिसके पास एक एमएलए है। अब देखिए दोस्तों, जनता दल यूनाइटेड तो बीजेपी के साथ जुड़ना नहीं चाहिए। जनता दल यूनाइटेड का लीडर है बिहार के चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार। हुआ क्या दोस्तों, जनता दल यूनाइटेड का जो एमएलए है उन्होंने अपना अनकंडीशनल सपोर्ट डिक्लेयर किया था बीजेपी के लिए। ये नीतीश कुमार जी को सही नहीं लगा। नीतीश कुमार जी ने क्या किया, Nagaland unit of Janata Dal United को डिसबैंड ही कर दिया। ठीक है, अब बचता है नागा पीपल्स फ्रंट, जिसके पास दो एमएलए से। अब नागा पीपल्स फ्रंट को भी यह लगा बाकी सभी ने ज्वाइन किया तो हम भी ज्वाइन कर लेते। तो कुल मिला के लगभग सारे एमएलए जो है यूनाइटेड डेमोक्रेटिक अलायंस, जो वैसे जो नागा पीपल्स फ्रंट है मणिपुर में रूलिंग अलायंस का पार्ट है बीजेपी के साथ।
उनका कहना यह है कि वो रूलिंग अलायंस इसलिए ज्वाइन करना चाह रहा है for the greater interest of Nagas. अब देखिए दोस्तों, जो नागास इशू चल रहा है नागालैंड में, इसके बारे में आपको पता ही होगा। आप Harshit Dwivedi नाम के साथ सर्च कीजिए, आपको दो तीन वीडियोस मिल जाएगा। डिटेल्ड तरीके से हमने पूरा जो नागा इशू है उसे समझा रखा है। तो ये दूसरी बार हो रहा है दोस्तों, नागालैंड में कोई ऑपोजिशन नहीं है। वैसे आपको समझना है दोस्तों, 2018 इलेक्शंस में सिंगल लार्जेस्ट पार्टी एमर्ज होके आया था नेशनल पीपल्स फ्रंट, एनपीएफ जो है, जिसके पास अभी केवल दो एमएलए है, ठीक है। तो 2018 इलेक्शंस के बाद एनपीएफ सिंगल लार्जेस्ट पार्टी होने के बावजूद गवर्नमेंट बनाया था एनडीपीपी बीजेपी अलायंस। बाद में एनपीएफ इस अलायंस को ज्वाइन किया था। तो 2018 से लेके 2023 तक नागालैंड में कोई अपोजिशन नहीं था। अब जो नया सरकार बना है उसमें भी कोई अपोजिशन नहीं होगा। तो देखिए, ये जो जंबो यूडीए कोalition है जिसमें टोटल 60 एमएलए हैं, ये chief minister of Nagaland Neiphiu Rio के लिए एक नया प्रॉब्लम क्रिएट किया है। प्रॉब्लम यह है दोस्तों, अब सारे पार्टीज का एमएलए रूलिंग कोalition में है तो सबको थोड़ा बहुत रिप्रेजेंटेशन भी तो देना पड़ेगा ना। तो ये नहीं हो पा रहा है दोस्तों, क्योंकि नागालैंड असेंबली का टोटल स्ट्रेंथ है 60, तो कितने मिनिस्टर्स हो सकता है? One fifth of the total strength of assembly, that is maximum ministers का जो नंबर है वो 12 रहेगा। अब ये 12 में कितनों को अकोमोडेट करेगा, है कि नहीं? ऊपर से इस 12 में चीफ मिनिस्टर और दो डिप्यूटी चीफ मिनिस्टर्स है, तो इफेक्टिवली केवल 9 पोस्ट बचा है। ये 9 में बाकी सबको अकोमोडेट करना है, तो प्रॉब्लम क्रिएट हो गया। तो chief minister of Nagaland Rio ने क्या किया, 24 एमएलएस को एज एडवाइजर्स अपॉइंट किया वेरियस डिपार्टमेंट्स में। अब एडवाइजर्स अपॉइंट करने से क्या है ना, उन्हें कैबिनेट मिनिस्टर्स का स्टेटस दिया जा सकता है, तो उन्हें एक कैबिनेट मिनिस्टर का सैलरी एंड अदर perks मिल जाएगा। तो देखिए दोस्तों, ये सारे opposition MLAs ruling alliance join करने के पीछे का रीजन ये था क्या, ताकि उन्हें मिनिस्ट्री में एंट्री मिल जाए या फिर एक कैबिनेट मिनिस्टर की सैलरी, फैसिलिटीज एंड perks मिल जाए। एक्चुअल रीजन ये नहीं है दोस्तों, actual reason lies somewhere else. देखिए, नागालैंड एक ऐसा स्टेट है जिनके पास ज़्यादा रिसोर्सेस नहीं है, बट सेंटर की तरफ से सब्सटैंशियल फंड्स मिल जाता है नागालैंड को डेवलपमेंट एंड वेलफेयर प्रोजेक्ट्स के लिए। पर देखिए दोस्तों, सेंटर की तरफ से जो फंड्स आते हैं ना, वो कभी भी सफिशिएंट नहीं होता। इन फंड्स में मोस्ट ऑफ द पार्ट उन कॉन्स्टिट्यूएंसीज में जाते हैं जो रूलिंग अलायंस एमएलएस की कॉन्स्टिट्यूएंसी है। इसलिए सारे एमएलएस रूलिंग डिस्पेंसेशन का पार्ट होना चाहता है ताकि उन्हें भी कुछ शेयर मिल जाए सेंटर फंड्स का। तो ये एक रीजन है opposition MLAs ruling alliance join करने का, क्योंकि अगर वो अपोजिशन बन के रहेंगे तो उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसीज के लिए सेंटर की तरफ से ज्यादा कोई फंड्स नहीं मिलने वाला है, और अगर वो अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में कोई डेवलपमेंटल एक्टिविटीज नहीं करवाएंगे तो अगले इलेक्शंस में उनका जीतने का चांस नहीं होगा। नागालैंड की हिस्ट्री ये प्रूव किया है दोस्तों, जो एमएलए ठीक तरह से काम नहीं करते उनको वो जिताते नहीं है, और अगर एमएलए को काम करना है तो पैसों की जरूरत है, अगर पैसे चाहिए तो रूलिंग अलायंस का पार्ट बनना पड़ेगा।
अब दूसरे स्टेट के जो एमएलए है दोस्तों, उनका कहीं ना कहीं से किसी ना किसी तरह से कमाई हो जाता है और स्टेट का भी फंड्स रहता है, स्टेट का रेवेन्यू रहता है। पर नागालैंड का ऐसा नहीं है दोस्तों, नागालैंड एक टोटली कंज्यूमिंग स्टेट है, उनके पास ज़्यादा कोई रिसोर्स नहीं है, इसलिए उनका रेवेन्यू नहीं है। तो सेंटर की तरफ से जो फंड्स आते हैं उसके ऊपर वो ज़्यादा ही डिपेंडेड है। और अभी तक क्या देखने को मिला है, वो फंड का जो अलोकेशन है वो डेमोक्रेटिक तरीके से नहीं हो रहा है। तो एमएलए के पास कोई ऑप्शन नहीं है, रूलिंग अलायंस ही ज्वाइन करो, वही भला है। अब देखिए दोस्तों, ये जो रीजन मैंने आपको बताया, ये एक्चुअली कहा था एक फॉर्मर नागालैंड एमएलए जो अपना नाम रिवील नहीं करना चाहता। देखिए फॉर्मर एमएलए को तो नागालैंड पॉलिटिक्स के बारे में अच्छी तरह पता होगा, तो उन्होंने बताया है this is the reason why opposition MLA join the ruling alliance. और कुछ पॉलिटिकल एक्सपर्ट्स का कहना यह है ऑपोजिशन एमएलए रूलिंग अलायंस इसलिए ज्वाइन करते हैं केवल पैसे कमाने के लिए। उन्हें अच्छी तरह पता है कि ऑपोजिशन में रह के कोई फायदा नहीं है, अगर पैसे कमाना है तो रूलिंग अलायंस ज्वाइन करना पड़ेगा। रीजंस जो भी हो दोस्तों, पर नागालैंड में जो पिछले पांच साल से हो रहा था और अभी जो होने वाला है, ये डेमोक्रेसी के लिए ठीक नहीं है। आप सबको मालूम होगा दोस्तों, एक डेमोक्रेसी के लिए चेक्स एंड बैलेंसेस बहुत जरूरी है। और ये चेक्स एंड बैलेंसेस कौन इंश्योर करता है? ऑपोजिशन इंश्योर करता है। अगर एक असेंबली में ऑपोजिशन रहेगा ही नहीं तो कौन रूलिंग पार्टी को क्रिटिसाइज करेगा, कौन चेक्स एंड बैलेंसेस को इंश्योर करेगा? अब क्या होने वाला है, ऑब्वियस सी बात है दोस्तों, कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं होगी, कोई क्रिटिसाइज करने के लिए है ही नहीं ना। करप्शन ज्यादा होने का चांसेस है, पावर का अब्यूज ज्यादा होने का चांसेस है। तो ओवरऑल डेमोक्रेसी के लिए काफी खतरनाक साबित होने वाला है ये जो डिसीजन है। ये सबके अलावा नागालैंड के जो वोटर्स ने अपना मैंडेट दिया उसका क्या है, उसका कोई वैल्यू ही नहीं रहा। क्योंकि देखिए दोस्तों, एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में अलग-अलग पार्टीज के कैंडिडेट्स आके खड़े हुए, तो वोटर्स ने एक कैंडिडेट को इसलिए वोट दिया होगा कि वो दूसरे पार्टी रूलिंग में नहीं आना चाहता है, है कि नहीं? आप जिसको वोट दिया, जिसको वोट नहीं दिया, सारे रूलिंग पार्टी बन गए, क्या फायदा हुआ? तो बेसिकली वोटर्स का मैंडेट का एक मॉकरी बना रहा है इधर। वैसे देखा जाएगा तो बीजेपी एंड एनडीपीपी के पास टोटल 37 सीट्स है, वो आराम से सरकार बना भी सकता है। फिर भी देखिए दोस्तों 23 और भी है सीट्स जो एक अच्छा ऑपोजिशन बना सकता है, पर वो अच्छा ऑपोजिशन बनाने के सिवा रूलिंग पार्टी ज्वाइन करने के चक्कर में है। तो दोस्तों दैट्स इट, आई होप आपको पूरा पॉलिटिक्स समझ में आ गया होगा। तो नागालैंड में जो हो रहा था और अभी जो हो रहा है, इसके बारे में आपका क्या ओपिनियन है, आप मुझे प्लीज कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.